हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने Traders Bar Stock Market YouTube channel में। जो लोग फर्स्ट बार विजिट किए, सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा और साथ में अपना देसी है तो देसी को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस पर हेल्दी इंफ्रा वगैरह वगैरह जो etf है छोटे छोटे, तो उसका मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, ठीक है। चलिए, ये भी जो वीडियो है कोई बहुत बड़ा उसका नहीं है, नामी ग्रामी चीज़ के लिए नहीं है, एक साधारण सा etf के रिगार्डिंग है, है ना। तो आज मैं आपको सारा डाटा दिखाऊंगा इसका। ऐसा नहीं है कि मैं फर्स्ट बार दिखा रहा हूँ, लेकिन जो मूड माहौल बदला है उसके रिगार्डिंग आपको दिखाऊंगा। और मेरे पास है, हाँ हैवी क्वांटिटी नहीं है, मीडियम क्वांटिटी है, है ना। तो इसमें आप लोगों का निवेश होना चाहिए। तो क्या है ये midcap etf मेरा इसमें है, ठीक है। ये mid one Nifty mid cap one fifty को कवर करता है। तो ये मैरी का है, है ना, पंद्रह से ऊपर था, अभी नीचे आया हुआ है। तो अभी देखिए जंप कर ही गया है आप लोगों के सामने। तो अभी आपके सामने जंप करके ऊपर गया है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, एक डेढ़ परसेंट इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो इसमें आपका चाहे मेरा दिखाएंगे, लॉट लगा है, है ना, लॉट लगा हुआ है। डिसिप्लिन से सोचा लगाऊंगा, डिसिप्लिन आया ही नहीं ससुरा, क्या करिएगा, ठीक है। हम भी इसमें बहुत बड़ा लॉट नहीं रखे थे, नॉर्मल लॉट रखे थे, तो सोचे थे कि थोड़ा नीचे आएगा तो ठीक ठाक रहेगा, लेकिन हम लोग का प्रिडिक्शन इतना सटीक बैठ गया कि वहीं से घूम गया। तो चलिए थोड़ा सा एस आई पी किए थे, तो आज नहीं किए थे, हम गिरते हुए दिनों में किए थे, है ना। तो वहाँ से ठीक ठाक अभी ऊपर आया है। हालांकि मेरा अभी भी है माइनस में, दो परसेंट माइनस में है, तो कोई बात नहीं, देखते हैं। अच्छा दोस्तों, एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ये चैनल ना मैं बड़े इन्वेस्टरों के लिए नहीं खोल रखा हूँ <laughs> क्योंकि कई कमेंट्स ऐसे आते हैं, तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। जो नए लोग जुड़ते हैं तो क्या है ना कि क्वेश्चन करते हैं, तो मैं सोचा बता ही देता हूँ यार, लफड़ा नहीं रहेगा बात का साफ। ये बड़े पैसे वालों लोग के लिए ये चैनल नहीं है। तो आप पूछोगे क्यों सर? अरे उनके लिए तो पचास गो चैनल है। प्रीमियम ग्रुप में जाइए ना, ज्वाइन कर लीजिए ना, आपको पता नहीं घर तक कॉल देता हुआ फिरेगा, है ना। तो आप लोगों के लिए साहब तो बहुत चैनल है। ये चैनल एक्चुअली है मेरे जैसा गरीब साधारण आदमी, नौकरी पैसा, जो थोड़ा बहुत बेचारा अपना करके कर रहा है। इवेंट हमको लगता है कि कई ऐसे लोग भी मेरे चैनल में हैं जिनको मेरा वीडियो देखने के लिए अलग मतलब नेट का रिचार्ज करा के वीडियो देखना पड़ रहा होगा, है ना। तो ऐसे लोगों के लिए ये चैनल सटीक है। लेकिन वही है ना, अब मतलब कैसे बताऊं कि उन्हीं लोगों के लिए मैं सोचा था कि क्योंकि सबसे ज़्यादा रिस्क वही लेते हैं, तो मेरा बिल्कुल डिस्क्लेमर है। और मैं इसीलिए, मेरा सबसे बड़ा उद्देश्य था, इसीलिए अभी तक ना कोई पेड ग्रुप बनाया हूँ और ना कोई किसी को ईमेल पे अगर किसी एडवाइस दिया हूँ तो उसका चार्ज काटा हूँ, कोई चार्ज नहीं काटा हूँ। किसी को एडवाइस भी दिया हूँ, किसी भाई ने पूछा था दुकान के लिए तो उनको भी एडवाइस दिया था, कोई चार्ज उर्ज कुछ नहीं लिया हूँ। और नहीं लिया हूँ तभी इतना ओपनली बोल भी रहा हूँ, है ना। नहीं तो अगर किसी से लिया रहता तो बिल्कुल वहाँ पर ही कमेंट्स करके बोल देते कि सर आप मेरे से लिए नहीं लिया हूँ क्योंकि हमको पता है कि ये चैनल हम बनाए थे साधारण आदमी लोग एकदम गरीब गरीब मेरे जैसा। कहे तो उनका कोई नहीं है, उनको कुछ नहीं कोई बताता है, खाली उनको बुर्बक बनाता है, समझे। और जो पैसे वाले हैं, जो लाखों करोड़ों वाले आदमी हैं भाई, तो उनके लिए हम माफ़ी चाहेंगे दोस्तों, साफ बता रहे हैं, क्योंकि देखिए हम खुद छोटा इन्वेस्टर हैं, छोटा etf वाले हैं, तो प्लीज़ समझ जाइएगा। तो आप समझ गए होंगे कि मैं किस सेंस में बोल रहा हूँ, क्योंकि कुछ मेल भी आया मेरे पास, तो नहीं होगा तो पढ़वा दूंगा, ऐसा क्या है <laughs> ऐसा कौन चीज़ है कि मैं क्यों बोला। क्योंकि देखिए हम ये चैनल बनाने का मेरा उद्देश्य ये था कि जो मतलब बहुत छोटे जो इन्वेस्टर है ना, जो चाहते हैं कि कुछ कर लें, तो जिनको तनख्वाह ही मिलता है दस हज़ार, भाई वो कहाँ से etf में उतना करेगा। आज एक भाई ने बोला सर दस हज़ार रुपये महीना कमाने का के लिए, तो हम क्या बताएं, उनके लिए ये चैनल है, ठीक है भाई। दस हज़ार मार्केट से कमा लीजिएगा, महीना कमा लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दस हज़ार बचा लीजिए मार्केट में, वही बहुत बड़ा महाभारत है। क्योंकि हम लोग छोटे लोग हैं ना, तो पैसे को ना हम लोग महत्व कम देते हैं, समझे। जितना हम लोग छोड़ देते हैं ना, वो बहुत बड़ा गलती है, समझे। तो रिस्क नहीं उठाना है, जितने छोटे लोग हैं उतना कम रिस्क उठाइए, है ना। अब एक आध को कोई उदाहरण हो जाता होगा तो उसको देख के आप भी अपना मतलब नहीं घर जलाइए, ठीक है। मेरा बस यही क्लियर है, इसीलिए छोटा छोटा एस आई पी करिए, क्योंकि मैं भी भाई आप ही लोगों के बीच का हूँ, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब हाँ कभी कल हो सकता है कि मेरे कुछ बोल दिया हो चाहे कुछ इस तरह का, लेकिन मेरा ऐसा कोई सोच नहीं है। और बिल्कुल जो छोटे एकदम साधारण रिटेलर, जो नॉर्मल जॉब करने वाले लोग हैं, उन्हीं के लिए ये चैनल बना है और उन्हीं के लिए चैनल रहेगा, क्योंकि भाई पैसे वाले ना कहीं तो सीए रख लेंगे, कहीं कुछ रख लेंगे, ठीक है। बहुत आदमी बोलते हैं सर टैक्स का बताइए, अरे टैक्स का हम काहे बताएं, कौन गरीब आदमी टैक्स देता है महाराज, हैं कौन देता है। चलिए हम लोग को तो नहीं, हम उतना हम जाके सीए के पास भी नहीं बैठते ज़्यादा, काहे तो हम भी तो चार पाँच के अकाउंट रखे, कौन सा अपने नाम पे रखे, समझ गए ना। तो वही चक्कर है, इसीलिए हम नहीं ज़्यादा आप लोगों को, क्योंकि ये चैनल बिल्कुल मैं क्लियर कह रहा हूँ कि ये चैनल सिर्फ छोटे इन्वेस्टर के लिए, यहाँ कोई किसी प्रकार का परपंच नहीं चलने वाला है, ठीक है। एकदम देसी आदमी है, देसी अंदाज में बता दिए, तो अगर किसी को बुरा लगा तो राम राम भाई, सीधी बात है, आप कहीं और देख सकते हो, क्लियर, ठीक है। यहाँ ब्रो रहते हैं भाई, प्रो नहीं रहते <laughs> समझ गए। तो मेरे को जहाँ मैसेज देना था मैंने दे दिया <laughs> ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अरे कोई नहीं, आज छोटे हैं ना महाराज, कल तो बड़े होंगे ना, ये उम्मीद रखिए दिल में। हैं, एक एक के दिन में थोड़ी मतलब पेड़ बड़ा हो जाता है, पहले छोटा पौधा होता है, बीजा होता है, फिर पौधा होता है, फिर तनी तनी बड़ा होता है, तनी तना मजबूत होता है, फिर ना जाके वृक्ष बनता है। वही नहीं, धीरे धीरे बढ़ जाएंगे हम लोग भी, लेकिन उससे पहले आपको पैसा को सेफ रखना सीखना पड़ेगा, जो कि मैं etf में छोटे छोटे तरीके से बताता हूँ। बड़ा पैसा नहीं है, छोटा छोटा एस आई पी करिए। देखिए अभी पेमेंट आया होगा बहुत आदमी का, खुजली शुरू हो गया होगा, हाँ क्या करें, अरे पूरा हिसाब लगा लिए होंगे कॉपी पेन से, अच्छा इतना ई एम आई चला जाएगा दस हज़ार रुपया, तो इतना मेरा वो घर का खर्चा पंद्रह बीस हज़ार रुपया, एक बात बोल रहे हैं, इतना करके भाई मतलब मेरे हाथ में कौन चीज़ बचेगा, सब हिसाब लगा रहे होंगे आप लोग। तो भाई जितना भी आपको बचता है उसको मार्केट में डाल के लिक्विड बीज या बॉन्ड खरीद के रख दीजिएगा, क्योंकि जब ज़रूरत होता है ना तो पैसा आपके अकाउंट से मार्केट में ट्रांसफ़र नहीं होता है, वो बॉन्ड और लिक्विड बीज बिकने के बाद ही पैसा आपको आता है जो कि लगता है, और उसमें से भी एट्टी परसेंट उस समय देगा, ट्वेंटी परसेंट अगला दिन देगा। मैं भी आप लोगों के सामने मैं भी दिखाया था ना कि मैं लिक्विड बीज बेचा, एक दिन में पचास बेचा, एक दिन में साठ बेचा, चाहे बीस बेचा, तीस बेचा, ऐसी करके ना मैं भी लगाया। तो इसीलिए जो भी छोटे मोटे भाई हैं जो छोटा मोटा अपना कमा रहे हैं, जिनका कम है आय तीस हज़ार, चालीस हज़ार, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, जो भी इस तरह के हैं, लक्ष्य बहुत बड़ा है, तो आपको अपने आप पे संयम रख के बुद्धिमत्ता से काम करना है, ठीक है। हो सकता है मेरी बात कई लोगों को बुरी लग रही होगी, तो भाई बर्दाश्त तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो etf में ये चैनल आप निश्चिंत रहिए, ये चैनल सिर्फ आप लोगों के लिए है, यहाँ कोई भी आराम से रहिए, ठीक है। कुछ नहीं आता पूछिएगा महाराज, बताएंगे, कौन दिक्कत है। और देखते हैं कितना बड़का बड़का जो है वो कौन मतलब एनालिसिस कर लेता है, ऐसा ऐसा सिखा देंगे ना तरीका कि बैठ के गोटी मारिएगा जाएगा निफ्टी में लगेगा, क्या बात करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए कॉन्फिडेंस ऐसे नहीं आया है, और ये चैनल सिर्फ आप लोगों का है और आप लोगों ने प्यार दिया है, इसके लिए मैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। कहा तो इस चैनल को कोई बड़ा प्रो नहीं देखता, अब शायद देखने लगा होगा वो बेहुदा। <laughs> ठीक है, चलिए। कहा तो देखिए हम लोग को बोलने चालने भी नहीं आता, साधारण आदमी है, तो शुरू करते हैं। तो ये जो है ना अभी mid cap ETF, भाई बोलना मेरे को DISCLAIMER देना जरूरी था भाई, इसीलिए दिए। अब ये mid cap का आपको कमाल दिखाते हैं। तो आप बोलिए क्या कमाल दिखाइएगा सर? देखो भाई चौदह रुपया का है, इसको आप Diwali offer समझ लीजिए, चाहे दशहरा ऑफर समझ लीजिए, चाहे होली का आप मेरे तरफ से आज से मान लीजिए होली का एकदम। तो आप बोलिएगा अच्छा चौदह रुपया का महाराज क्या बात करते हैं, एक रजनीगंधा खाइएगा तो पच्चीस रुपया लग जाएगा, तो तीन रुपया हमारे तरफ से लगा के दो को खरीद लीजिएगा, अच्छा पाँच रुपया लगा के, क्या बात करते हैं। इच्छा होना चाहिए, ये नहीं सोचिए कि सर हम दो को खरीदे कि पाँच को खरीदे कि पचास को खरीदे कि पाँच हज़ार खरीदे। इच्छा होना चाहिए भाई, पैसा को निवेश करने का इच्छा और पैसा को बचा के रखने का इच्छा। इच्छा भाई इच्छा, लॉटरी तो लगता है, जीतते हैं, अगला दिन फिर देखिए लाइन में लगे हुए हैं, अरे एक करोड़ जीता कि चालीस लाख, अभी वो लाइन में है, क्या करिएगा, उसका वो माइंड सेट हो जाता है, ठीक है। तो इच्छा को आप अपना मतलब स्ट्रॉन्ग करिए कि मार्केट है, टेंशन वाली बात नहीं है। ये वीडियो हो गई लंबी, सीधी बता रहा हूँ, बर्दाश्त करके देखना पड़ेगा भाई। <laughs> तो ये देखिए निफ्टी का ये है अपना mid cap 150, इसको मेरी करता है। इसको दिखाने का मेरा सबसे बड़ा कारण है कि ये 200 मूविंग एवरेज, नाम सुने हैं ना, 200 मूविंग एवरेज है वो, उसको लगा लीजिएगा यहाँ से, तो ऐसा दिखेगा आपको, कैसा दिखेगा, ऐसा। तो यहाँ आप देखिएगा इस पीरियड में यहाँ से निकला है और यहाँ तक गया है, तो कहाँ से 200 को काट के गया है ऊपर, बराबर है। तो आप बोलेगा हाँ सर, कितना परसेंट का रिटर्न दिया है, चौंतीस परसेंट का। तो आप बोलेगा अरे बाप रे बाप, दैया रे दैया, हाँ <laughs> सीधा बता रहे भाई, चौंतीस परसेंट का खींच दिया दादा। तो इसीलिए काटा तो सही काटा है, ठीक है। तो ये पोजीशन यहाँ भी बन रहा है, तो आप बोलिएगा सर तो क्या हम चार्ट पे भरोसा कर ले? मेरा जवाब रहेगा नहीं। तब कहाँ करें सर भरोसा? ये बात है। आप बोलिएगा चार्ट पे भरोसा कर लें तो मेरा जवाब रहेगा नहीं। तो कहाँ करें? ठीक, बताते हैं कहाँ कर किया जाए। तो इस जगह आप देखिए, ये जो चौंतीस परसेंट का रैली बना, आप अप्रैल में देख लीजिए, है ना, और यहाँ एक डिप दिख रहा है आपको, इस जगह जून में देख लीजिए, एक जून से पाँच सात जून तक आपको देखिए, इसको पहले ना डिलीट नहीं करते हैं, नहीं तो फिर जा हिला दिए, एक सेकेंड, हम्म, ये देखिए आ गया ना, ये थोड़ा ऊपर गया, हल्का सा डिप दिखाया, यहाँ क्रॉस किया, हल्का सा डिप दिखा के ये ऐसे गया, तो ये जो है जून का पीरियड हो गया, ठीक है। और उसके बाद फिर एक अच्छा रैली दिखा, तो मतलब आपको मई जून जो है अप्रैल, मेन अप्रैल से ही पकड़िए, ब्लास्ट हुआ। तो क्या ये 200 मूविंग एवरेज पे ब्लास्ट हुआ तो भरोसा कर लें? तो मेरा जवाब रहेगा नहीं। हम कहाँ से करेंगे कि क्या वहाँ पैसा लगा कि नहीं लगा। वहाँ देखिए मैंने डाउनलोड कर रखा है आप लोगों के लिए, और आप लोगों को दिखाते हैं अप्रैल जिस दिन क्रॉस किया था, ठीक है, ये अप्रैल में किस दिन क्रॉस किया था हमको आइडिया भी नहीं है होगा, ये या छः अप्रैल के आसपास 200 मूविंग को क्रॉस किया था। तो छः से छः तो संडे होगा चाहे कुछ होगा, बंद है मार्केट फिलहाल, पाँच, हाँ, पाँच अप्रैल, पाँच अप्रैल छः अप्रैल है ना जी, हाँ। तो ये देखिए छः अप्रैल को हुआ, दस अप्रैल मंडे, जहाँ आठ लाख चौदह लाख बीस लाख इधर, ये देखिए छः तारीख को, ठीक है, और दस तारीख को, और ग्यारह तारीख को उसका, उसके बाद फिर देखिए बारह तारीख को सत्रह लाख छत्तीस लाख पंचानवे लाख तैंतालीस लाख, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज को क्रॉस कर रहा था, ठक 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 पैसा लग गया, लगा कि नहीं लगा? तो आप बोलिएगा हाँ। फिर उसके बाद अट्ठारह अप्रैल को तिरसठ लाख भी लगा है, फिर उसके बाद दो अप्रैल को छिहत्तर लाख, दो मई को छिहत्तर लाख रखा, और फिर नौ मई को थोड़ा नीचे आया तो तिरानवे लाख लगा, ठीक है। देखिए मैं कुछ नहीं बता रहा हूँ सर, ये सब आपको डाटा बता रहा है, ये डाटा मैंने डाउनलोड किया अभी। उसके बाद मार्केट ऊपर चढ़ता रहा, ये हो अस्थिर से धीरे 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 चढ़ता रहा। एक जून को आपको अच्छा पैसा यहाँ लगा, एक जून को इक्कीस करोड़ तैंतीस लाख। छः जून को कहाँ गया भाई? छः जून क्या है ये, इस जगह, और फिर गाड़ी का एक्सीलेटर दब गया, है ना। तो उसके बाद गाड़ी का एक्सीलेटर दब गया, फिर देखने की आवश्यकता नहीं है, फिर वैसा ज़्यादा आपको नहीं लगता हुआ दिखा, फिर तो नॉर्मल लगता रहा, एक करोड़ एक करोड़ ऐसी आसपास जो लगना था उस समय ज़बरदस्त लगा, ठीक है। उसके बाद फिर गिरावट हुआ, और फिर उसी प्रकार पंद्रह सितंबर 2023, ये देखिए पंद्रह सितंबर 2023 कहाँ गया, इस जगह, ये एक हल्का सा गिरावट हुआ और यहाँ पैसा लगा। उसके बाद मार्केट हल्का सा हाई होकर साइडवेज हो गया, ठीक। अब 200 को क्रॉस किया तो जो ये रैली बना था 200 को क्रॉस करने के बाद तैंतीस चौंतीस परसेंट का, तो क्या अभी वो रैली बनना चाहिए?
और क्या हम चार्ट पे भरोसा करके बोल दे कि बनना चाहिए? तो मैं पगला हूँ फिर तो बुरबक हूँ। तो आप बोलेगा हाँ सर बात तो सही है। अरे चार्टे देख के हम बोल दे तो गजब हाल है, चार्ट तो चटपटा होता है, कुछ जो बना लो, ठीक है। तो चार्ट बनाने के लिए कौन चीज़ लगता है? तो पैसा लगता है, लगता है ना जी। आइए फिर दर्शन करवाते हैं। कहाँ से करवाएं? जहाँ से बोलिए। चलिए छोड़िए, अभी उधर नहीं, यहीं दर्शन करवा देते हैं। लीजिए दो अप्रैल, मेरा तो एक नवंबर को खरीदा हुआ था, अभी देखिए दो नवंबर, दो नंबर। आज मैंने दोपहर में भी आप लोगों को बोला था mid cap, याद है? ठीक है, चौंतीस लाख का वॉल्यूम, पाँच करोड़ तेरह लाख सत्तर हजार ट्वेंटी फाइव का वैल्यू के साथ ट्रेड हुआ। चौंतीस लाख का वॉल्यूम हुआ। एक तारीख को कितना? दो लाख, दो लाख, पाँच लाख, पाँच लाख, आठ लाख, चार लाख, छः लाख, तीन लाख, दो लाख, ये क्या है? ये तो, ये तो ऐसे चल रहा है ना जी। हैं? और दिखाएं, एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख, तेरह अक्टूबर को सोलह लाख हुआ। उसके बाद फिर देखिए वही तीन लाख, दो लाख, क्या है? वॉल्यूम है, कहीं कुछ दिख रहा है। इक्कीस सितंबर चौंतीस लाख, उसके बाद मार्केट साइडवेज हुआ और आज आप देख सकते हैं <clears throat> चौंतीस लाख तिरसठ हजार आठ सौ नवासी। तब हुआ कि नहीं हुआ? उस समय भी पाँच करोड़ अट्ठाईस लाख के साथ हुआ था और आज पाँच करोड़ तेरह लाख के साथ हुआ है। क्लियर है? तो यहाँ पर ही फिर अब व्यू जो है अब हो गया मेरा पॉजिटिव। काहे? तो 200 को क्रॉस करके क्लोजिंग भी दिया है, 200 को हाँ क्लोजिंग भी दिया है और पैसा भी लगा है। तब बताइए कि अब बताइए कि क्या इरादा रखें, ना ना क्या इरादा रखें। तो भाई स्वाभाविक है कि कल मैं भी पोजीशन बढ़ाऊंगा, मजबूरी है भाई। अरे कुछ नहीं, मजबूरी है कि पोजीशन नहीं बढ़ाएं तो फिर हम बुड़बक, कौन फायदा। <laughs> समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? तो हाँ, तो अब इसके बाद यहाँ से अगर आप लगा देते हैं, क्या चाहिए? समय चाहिए, दे देंगे। तो ये टारगेट आपको बनेगा उन्नीस का, धरिए उन्नीस का। चल कितना रहा है? चौदह, पौने चौदह, चौदह पॉइंट एट फाइव, उन्नीस का टारगेट है, बता दिए आपके सामने है। ऐसा नहीं है कि यहाँ से सीधा उन्नीस से चल जाएगा, नहीं, अभी मैं उन्नीस का लगा देता हूँ। अभी तो मैंने अट्ठारह का लगाया था, अच्छा इक्कीस पचास का ना, तो ये जो अट्ठारह वाला है इसको मैं उन्नीस कर देता हूँ। देखिए आप लोगों के सामने मैंने करूँगा और आप लोगों के सामने इसको मैं अचीव भी करूँगा। ये नहीं कि कर दिया तो हूँ, नहीं नहीं, ये आज नहीं तो कल मैं इसको अचीव भी करूँगा। ठीक है, ये रहा आपके सामने अगला टारगेट उन्नीस का। अगर mid cap को अप ट्रेंड में आना है तो इसको सोलह क्रॉस करना ही पड़ेगा। उसके पहले इसका पंद्रह बयालीस का मजबूत रेसिस्टेंट है और नीचे में चौदह चौबीस का फोर्टीन पॉइंट टू फोर का सपोर्ट है, जहां से ये वापस घुमा है। ठीक है, तो ये मेरा आज का एनालिसिस है mid cap के लिए। आप इसको अगला साल के लिए रखना चाहते हैं तो अगला साल के लिए भाई चौदह रुपया का चीज़ है, पंद्रह रुपया भी नहीं अभी हुआ है, तो थोड़ा थोड़ा खरीद के रखिए।
समझे? ये आपका अपना डिसीजन होना चाहिए, मेरे बातों पे नहीं। मेरे पास अगर थोड़ा थोड़ा पैसा है तो मैं छोटा छोटा अमाउंट में इसको खरीद के ना अपने पास सहेज के रखूँगा। मैं ये नहीं देखूँगा कि ये कितना बढ़ा है, क्योंकि इसे तो जाना है उन्नीस पे। क्लियर है? तो उन्नीस के लिए इसकी तैयारी हो चुकी है। नहीं, उन्नीस के लिए माफ़ी चाहूँगा, उन्नीस के लिए तैयारी अभी नहीं हुई है, क्योंकि अभी इसमें और एक दो बार ऐसा पैसा लगेगा तब जाके तैयारी होगी। ठीक है, दो बार तो लग गया है, एक बार सितंबर में लग गया है, बहुत अच्छा जगह लगा है, और सितंबर में इस जगह लगा है <coughs> सॉरी, और अभी यहाँ लग गया है। ठीक है, तो मैं बुलिश हूँ उन्नीस के लिए। तैंतीस से पैंतीस परसेंट आपको नेक्स्ट दीपावली ऑफर ही समझ लीजिए। ठीक है, मेरे तरफ से दीपावली का ऑफर रहा। अगला साल इस समय उन्नीस के लेवल में हम यहाँ रहेंगे और यहाँ हम उसका वीडियो बनाते रहेंगे। इसके बीच रही बात स्विंग की, तो स्विंग में आपको पाँच परसेंट का इसमें कर सकते हैं। ठीक है, पाँच परसेंट ऊपर, पाँच परसेंट नीचे, नीचे गया तो सेकेंड लॉट, फिर थर्ड लॉट, फिर फोर्थ लॉट, जो भी है, लेकिन इतना डिप दिखाएगा नहीं, है ना। तो इसके लिए मैं आज से अपनी तैयारी शुरू कर दूंगा और आपको बोल, यही मैं मेरा संदेश रहेगा कि थोड़ा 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 पैसा इसमें डालते रहिए। भाई चौदह रुपया का यार, और इससे सस्ता क्या शेयर लोगे, क्या लोगे भाई आप ही बताओ। इसमें भी अभी भी नहीं जमा कर पाइएगा तो कब करिएगा। ठीक है, तो ये वीडियो भाई हो गई है लंबी और मेरे को कोई इसका खेद भी नहीं है। <laughs> ठीक है, क्योंकि सब चीज़ कवर करना था तो वही बात है। बाकी क्रिकेट मैच वाले क्रिकेट देखेंगे, हमें ना क्रिकेट पसंद है और ना मैच पसंद है, क्योंकि मुझे पता है उसका बहुत पसंद था यार। अब क्या करें, धोनी भैया छोड़ दिया तो हम भी बोले जाओ, हमरो संन्यास हो गया। हम्म, चलिए इतना ही कहकर अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।